हेलो फ्रेंड्स, वेलकाम टू बाक्सा मेकैनिक दोस्तों, आज बात करेंगे इंडियो फ्राम तीन हजार अटालीज डी आई फोर डाबलो डी ट्रैक्टर की किमात और स्पिसिफिकेशन की बारे में तो चलिए सुरू करते हैं इंजिन कॉन्फिकरिशन इस ट्रैक्टर पे तीन सिलेंडर के अंदर पचास होर्स पावर दिया हुआ है इस ट्रैक्टर की इंजिन टाइप, डीजेल, पोर स्टोप, डाइरेक इंजट्स हैं इस ट्रैक्टर की इंजिन रोटेटी स्पीड दो हजार दोसो आर्पीम फ्यूल पांप, इंलाइन पांप, एर क्लिनर, ड्राइट, कुलिंग सिस्टेम, अटर कुलेट इस ट्रैक्टर को सिंगल और डियल अप्शनल क्लाश के साथ एट फरवाड गयर और दो रिवर्स गयर दिया हुआ है इस ट्रैक्र की फरवड हाईपीड बटिज दा द मलाद 19 kph, फरवड शोएपीड दो दा समलाद 20 kmph, और इस ट्रैक्र की रिवर्स हाईपीड दा समलाद 32 kmph, रिवर्स बट दा समलाद 15 kmph ब्रेक & स्ट टिरिंग brake, will immerge multi plate disc brake or dry dual discs दोनो अप्टिनल और steering, power steering hydraulic system, इस ट्रक्र की hydraulic lift capacity 1400 kg, hydraulic control, automatic depth and wrap control, linkage 3 point linkage electric system, इस ट्रक्र पे 12V और 75 AH का बैटरी दिया हुआ है, starting method, motor self start पावर ट्रेक ओप एनि PTO इस ट्राक्टर की PTO SP line 6 SP line PTO speed 540 rpm विल ड्राइब एंट टायर इस ट्राक्टर को चार पायो में चलाए जाता है और इस ट्राक्टर की पॉंट ट्राय साइज 8 अट राइंच और रियर ट्राइज 14-18 इंच Body Size and Weight इस ट्राक्टर की टोटल वेट 2370 kg, अबरल लेन 3760 mm, अबरल ओट 1850 mm, अबरल हाइट 1680 mm, ग्राउंड किलियरनेज 380 mm प्रेंट्स आप बात करते हैं इस ट्राक्टर की कीमात की बारे में इंडियो फ्राम 1380 Di4WD ट्राक्टर की कीमात 7,200 mm के आसपास, आप जह रहते हैं उस चागों पे इस ट्राक्टर की कीमात अलग हो सकता है आप इस चैनल पे साभी ट्राक्टर की बारे में जान पाएंगे इसलिए इस चैनल को जोरू सब्सक्रीब करिये थैंक्स पर उचिंग